C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा चार की ध्वनि पुस्तक गणित का जादू, सातवां पाठ, जगमग जगमग, पृष्ठ उनहत्तर। बन्नी और बन्नो अपनी शादी की सालगिरह मना रहे हैं। क्या तुम्हें बन्नी के परिवार में पिछले साल हुई शादी के बारे में याद है? देखो गणित का जादू, कक्षा तीन, पृष्ठ एक सौ तिरपन। बन्नी और बन्नो ने एक साल बाद अपनी शादी की सालगिरह मनाने की सोची। यहां पर एक चित्र दिखाया गया है जिसमें जंगल के जानवर दिखाई दे रहे हैं और साथ ही एक बोर्ड पर लिखा है सालगिरह मुबारक। उन्होंने अपने परिवार वालों और दोस्तों को बुलाया। उन्होंने खाने में बहुत ही मजेदार चीज खीर बनाई जो कि दूध, चीनी और चावल को पकाकर बनाई जाती है। सभी जीव जंतु आए, दौड़ते भागते, कूदते फांदते और रेंगते हुए। पृष्ठ सत्तर। यहां पर एक चित्र है जहां पर जंगल के जानवर दिखाए गए हैं और साथ ही एक बोर्ड पर लिखा है, तुम जियो हजारों साल, बन्नी और बन्नो। हाथी पचास Liter खीर पी रहा है। जिराफ रिक्त स्थान Liter खीर पी रहा है। गाय रिक्त स्थान Liter खीर पी रही है। फिर गिलहरी आई। उसने कहा, मैं एक Liter खीर नहीं पी सकूंगी, इसलिए मुझे 500 Mililiter खीर दीजिए। गधे ने पूछा, 500 Mililiter खीर? क्या ये एक Liter से Zyada नहीं है? लोमड़ी ने कहा, गधे की तरह चौंको मत, समझने की कोशिश करो। एक Liter में एक हजार Mililiter होते हैं, तो 500 Mililiter का मतलब हुआ आधा Liter. पृष्ठ इकहत्तर। मेंढक अपने नौ दोस्तों के साथ कूदता हुआ आ पहुंचा। उसने कहा, ओह, हमें तो सिर्फ सौ Mililiter ही चाहिए। यहां पर मेंढक और उसके नौ दोस्तों का चित्र बना है।
म्याऊं म्याऊं। अच्छा, ये रही तुम्हारी खीर।
बिल्ली ने कहा, जो सबको खीर परोस रही थी। उसने दस गिलास लिए और हर गिलास में सौ Mililiter यानी एम एल खीर डाली। यहां पर बिल्ली को गिलासों में खीर डालते हुए दिखाया गया है। गधे ने हैरान होकर पूछा, हर गिलास में सौ Mililiter, ये कितना हुआ? लोमड़ी को अपना तेज दिमाग दिखाने का एक और मौका मिल गया। वो बोली,
आहा, ये तो बहुत आसान है। दस बार सौ Mililiter यानी एम एल मतलब रिक्त स्थान Mililiter यानी एम एल बराबर रिक्त स्थान Liter.
अब तुम लिखो, दस Guna सौ Mililiter बराबर रिक्त स्थान। देखो, यहाँ एक चींटियों का दल चला आ रहा है, टिड्डा बोला।
म्याऊं म्याऊं, खीर तो खत्म हो गई, अब हम क्या करें?
बिल्ली उदास होकर बोली। टिड्डा बोला,
क्या हमें देर हो गई?
पृष्ठ बहत्तर। चिंता मत करो, वो Zyada नहीं पिएँगी। हर एक को सिर्फ़ एक Mililiter खीर चाहिए। मैं अपनी खीर में से उन्हें हिस्सा दे दूँगा। हाथी अपने कान से बिल्ली की आँखों के आँसू पोंछता हुआ बोला। हाथी ने पूछा, तुम सब कितने हो? चींटियों ने एक साथ कहा,
हम सिर्फ़ एक हज़ार हैं।
बिल्ली बोली,
म्याऊं, क्या कहा? एक हज़ार? हमें एक हज़ार चींटियों को खीर देनी पड़ेगी।
कुछ सोचकर हाथी ने कहा, चिंता की कोई बात नहीं, हो जाएगा। हर चींटी एक Mililiter यानी एमएल खीर पिएगी, इसलिए एक हज़ार चींटियाँ खीर पिएँगी। एक हज़ार Guna एक एमएल बराबर रिक्त स्थान एमएल।
ओह, इन चींटियों को उतना ही चाहिए जितना दस मेंढकों को चाहिए।
गधे ने कहा। सभी चींटियों ने खीर पी ली, सब खुश थे। अब वो शादी की सालगिरह के मौके पर खुशी से नाचने गाने लगे। यहाँ पर सबसे नीचे जंगल के जानवरों का चित्र है जो खुशी में नाच रहे हैं। पृष्ठ तिहत्तर। कौन पी सकता है एक Liter खीर? क्या तुम्हें खीर पसंद है? तुम्हारे घर खीर को क्या कहा जाता है? तुम कितनी खीर खा सकते हो? क्या तुम एक बार में एक Liter पानी पी सकते हो? यहाँ पर एक लड़की और एक लड़के का चित्र है। लड़की कहती है,
मुझे लगता है कि मैं एक Liter पानी पी सकती हूँ।
लड़के ने कहा,
मैं 400 ml पानी पी सकता हूँ।
इसी पृष्ठ पर सबसे नीचे एक गधे का चित्र बना है। यह गधा अलग-अलग तरीकों से जोड़कर एक Liter बनाने की कोशिश कर रहा है। चार्ट पूरा करने में उसकी मदद करो। यहां पर एक चार्ट बना है। अब तुम इस चार्ट को खुद पूरा करो। यहां पर एक तालिका दिखाई गई है। इस तालिका में तीन पट्टियां बनी हैं। एक लेटी हुई पट्टी, दूसरी खड़ी हुई पट्टी और तीसरी तिरछी पट्टी, यानी बाएं से दाएं तरफ जाती हुई पट्टी। अब हम इन पट्टियों को अलग-अलग पढ़ते हैं और तुम इनमें दिए गए खाली स्थानों को पूरा करो। लेटी हुई पट्टी बाएं से दाएं तरफ, रिक्त स्थान ml जमा 200 ml बराबर एक Liter. लेटी हुई पट्टी में अब हम दाएं से बाएं तरफ चलते हैं। 500 ml जमा 500 ml बराबर एक Liter. अब हम खड़ी पट्टी को देखेंगे। खड़ी पट्टी में सबसे पहले नीचे से ऊपर चलते हैं। रिक्त स्थान ml जमा रिक्त स्थान ml जमा रिक्त स्थान ml जमा 100 ml बराबर एक Liter. अब हम खड़ी पट्टी में ऊपर से नीचे की तरफ चलेंगे। रिक्त स्थान ml जमा रिक्त स्थान ml जमा 250 ml बराबर एक Liter. अब हम तिरछी पट्टी को देखते हैं। तिरछी पट्टी पहले बाएं से दाएं तरफ जाती हुई। रिक्त स्थान ml जमा रिक्त स्थान ml जमा रिक्त स्थान ml बराबर एक Liter. अब हम तिरछी पट्टी में दाएं से बाईं तरफ चलेंगे। रिक्त स्थान ml जमा रिक्त स्थान ml बराबर एक Liter. पृष्ठ चौहत्तर। आसपास देखो, इन चित्रों को देखो। ऐसी और कौन सी चीजें हैं जो पैकेट में मिलती हैं या बोतल में? अपनी सूची बनाओ। यहां पर एक तालिका है जिसके दो भाग हैं। पहले भाग में सबसे ऊपर लिखा है पैकेट और दूसरे में लिखा है कितना है Liter या Mililiter यानी एमएल में। इस तालिका के इर्द-गिर्द कुछ चित्र भी बने हैं। इस तालिका का पहला कॉलम हम भरते हैं, उसके बाद बाकी कॉलम तुम भरो। पैकेट दूध कितना है Liter या Mililiter यानी एमएल में? 500 ml। अब बाकी खाने तुम खुद भरो।
मेरी Liter की बोतल। क्या तुमने कभी एक Liter वाली पानी की बोतल देखी है? एक Liter वाली बोतल और कुछ और छोटी बोतलें इकट्ठी करो। अंदाजा लगाओ कि उन छोटी छोटी बोतलों से एक Liter वाली बोतल को भरने के लिए तुम्हें कितनी बार पानी उड़ेलना पड़ेगा। यहां पर सबसे नीचे एक लड़की को एक बड़ी बोतल में छोटी बोतल से पानी डालते हुए दिखाया गया है। पृष्ठ पचहत्तर। अब करके देखो तुम्हारा अंदाजा सही है या नहीं। तालिका भरो। यहां पर एक तालिका है जिसके तीन खाने हैं। पहले खाने में बोतल एक, बोतल दो और बोतल तीन लिखा है और दूसरे खाने में सबसे ऊपर मेरा अंदाजा और तीसरे खाने में सबसे ऊपर लिखा है मेरा माप। अब तुम इन खाली स्थानों को भरो। बोतल एक, मेरा अंदाजा रिक्त स्थान, मेरा माप रिक्त स्थान। बोतल दो, मेरा अंदाजा रिक्त स्थान, मेरा माप रिक्त स्थान। बोतल तीन, मेरा अंदाजा रिक्त स्थान और मेरा माप रिक्त स्थान। देखो आदित्यन क्या कर रहा है। यहां पर एक बच्चे का चित्र है जो कह रहा है,
एक Liter बोतल पूरी भरने के लिए मैंने पानी से भरी दो छोटी बोतलें उड़ेलीं।
उसकी एक छोटी बोतल में कितना पानी था? यहां पर एक चित्र में आदित्यन को छोटी बोतल से बड़ी बोतल में पानी भरते दिखाया गया है। इसी चित्र के नीचे एक और चित्र भी है जो लड़की का चित्र है। लीला कह रही है,
मुझे एक Liter की बोतल को पूरा भरने के लिए पांच बार छोटी बोतल से पानी भरना पड़ा।
तब लीला की छोटी बोतल में कितना पानी होगा? रिक्त स्थान। रामू की माप की बोतल। यहां पर सबसे नीचे की तरफ रामू का चित्र है जिसके हाथ में एक छोटी बोतल है और उसके सामने एक बड़ी बोतल दर्शाई गई है। बोतल को माप की बोतल बनाने के लिए उसने क्या किया? पृष्ठ छिहत्तर। मेरी माप की बोतल 200 ml, 400 ml, 600 ml, 800 ml और एक Liter मापने के लिए अपनी बोतल खुद बनाने की कोशिश करो। अपने दोस्तों और अध्यापक के साथ चर्चा करो कि यह बोतल तुमने कैसे बनाई। अंदाजा लगाओ और जांच करो। अपने घर पर बाल्टियों, मगों, गिलासों और दूसरी चीजों को देखो। सोचो हर एक में कितना पानी आ सकता है। मापने वाली अपनी बोतल से अपने उत्तर को जांचो।
यहां पर एक तालिका दी गई है जिसके तीन भाग हैं। पहले भाग में ऊपर से नीचे की तरफ लिखा है Mag, गिलास और भगोना, और दूसरे खाने में सबसे ऊपर लिखा है मेरा अंदाजा, और तीसरे खाने में लिखा है मेरा माप। अब इस खाने को तुम खुद भरो। Mag, मेरा अंदाजा, रिक्त स्थान, मेरा माप, रिक्त स्थान। गिलास, मेरा अंदाजा, रिक्त स्थान, मेरा माप, रिक्त स्थान। भगोना, मेरा अंदाजा, रिक्त स्थान, मेरा माप, रिक्त स्थान। इस पृष्ठ के सबसे नीचे एक घर का चित्र है। इसमें एक लड़का और एक लड़की को बैठे दिखाया गया है। लड़का कहता है,
मुझे लगता है कि ये 750 ml से कुछ कम है।
लड़की कहती है,
मुझे लगता है कि इसमें 250 ml और 500 ml के बीच आ सकता है।
पृष्ठ सतहत्तर। नीतू अस्पताल में। नीतू को पांच दिन तक रोज तीन इंजेक्शन लगेंगे। उसे एक दिन में कितनी दवाई की जरूरत है? पांच दिन में कुल कितनी दवाई दी जाएगी? यहां पर एक चित्र में डॉक्टर को नीतू को इंजेक्शन लगाते दिखाया गया है। नीतू बोली,
मुझे सुई लगवाने से डर नहीं लगता।
व्यक्ति बोला,
एक इंजेक्शन से तुम्हारे शरीर में 5 ml दवाई पहुंचाई जाएगी।
यहां पर एक गैंडे का चित्र है और उसके सामने एक इंजेक्शन का चित्र है। गेंडा इंजेक्शन को देखकर सोच रहा है, मेरे लिए एक इंजेक्शन में कितनी दवाई की जरूरत होगी? एक बार में हम कितना इस्तेमाल करते हैं? यहां पर दो कॉलम है। पहले कॉलम में सबसे ऊपर लिखा है आंखों में डालने की दवाई, और दूसरे खाने में सबसे ऊपर लिखा है हम एक बार में एक एमएल से भी कम इस्तेमाल करते हैं। अब तुम दिए गए खानों को अंदाजा लगाकर स्वयं भरो। उन चीजों की सूची बनाओ जिनका प्रयोग एक बार में एक Liter से भी Zyada किया जाता है। नहाने का पानी। अब तुम दिए गए खानों को खुद भरो। पृष्ठ अठहत्तर। अभ्यास का समय एक। अमीना की पानी की बोतल में एक Liter पानी आता है। उसने 250 Mililiter पानी पी लिया और उसके दोस्त गोविंद ने 150 Mililiter पानी पी लिया। बोतल में कितना पानी बचा है? दो।
यूसुफ एक चाय की दुकान चलाता है। एक चाय बनाने के लिए वो 20 Mililiter दूध का प्रयोग करता है। कल उसने 100 गिलास चाय बनाई। उसे कितने दूध की जरूरत पड़ी होगी? यहां पर एक चाय की दुकान का चित्र है और दाहिनी तरफ कुछ गिलास और कप बने हैं। दुकान पर कुछ व्यक्तियों को भी दिखाया गया है। तीन, राधा की दादी बीमार थी। डॉक्टर ने उन्हें 200 Mililiter से भरी हुई दवाई की बोतल दी। उन्हें 10 दिनों तक रोज सुबह दवाई लेनी थी। उन्हें हर सुबह कितनी Mililiter दवाई लेनी थी? रिक्त स्थान। इस पृष्ठ के सबसे आखिरी भाग में राधा और उसकी दादी का चित्र बना है और सामने ही कुछ घर दिखाई दे रहे हैं। पृष्ठ नवासी। पानी पानी। दिया गया चार्ट बताता है कि पांच लोगों के परिवार को एक दिन में कितने पानी की जरूरत है। वो गूडालूर गांव में रहते हैं। यहां पर एक चार्ट है जिसके दो खाने हैं। पहले भाग में सबसे ऊपर लिखा है कार्य और दूसरे में लिखा है पानी Liter में। आइए अब हम चार्ट को पढ़ते हैं। खाना बनाने और पीने में 30 Liter, कपड़े धोने में 40 Liter, बर्तन धोने में 20 Liter और नहाने में 75 Liter. इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर दाहिनी तरफ एक आदमी और एक औरत का चित्र है, जिन्हें कपड़े धोते और बर्तन साफ करते हुए दिखाया गया है। कुल मिलाकर परिवार ने कितना पानी इस्तेमाल किया? रिक्त स्थान। तुम्हारा परिवार एक दिन में कितने Liter पानी इस्तेमाल करता है? अंदाजा लगाओ और चार्ट बनाओ। अब इस दिए गए चार्ट को तुम खुद भरो। यहां पर एक चार्ट है जिसके तीन खाने हैं। पहले खाने में सबसे ऊपर लिखा है कार्य, दूसरे में पानी का उपयोग बाल्टी में और तीसरे में लिखा है पानी का उपयोग Liter में। अब तुम इन कार्यों को देखकर इनके सामने के खानों को खुद भरो। कार्य, खाना बनाने और पीने में पानी का उपयोग बाल्टी में रिक्त स्थान, पानी का उपयोग Liter में रिक्त स्थान। कार्य, कपड़े धोने में पानी का उपयोग बाल्टी में रिक्त स्थान, पानी का उपयोग Liter में रिक्त स्थान। कार्य, बर्तन धोने में पानी का उपयोग बाल्टी में रिक्त स्थान और पानी का उपयोग Liter में रिक्त स्थान।
बूंद बूंद से सागर बनता है। क्या तुम्हारे घर या स्कूल में कोई नल है जो टपकता रहता है? क्या तुम जानते हो कि टपकते हुए नल से हम कितना पानी बर्बाद कर देते हैं? एक Liter की बोतल टपकते हुए नल के नीचे इस तरह रखो कि सभी बूंदें उसमें इकट्ठा हो जाएं। समय लिखो। एक घंटे बाद देखो कि बोतल में कितना पानी इकट्ठा हो गया है। पृष्ठ 80। पता करो कि एक दिन में कितना पानी टपक कर बेकार बह जाता है। रिक्त स्थान। एक हफ्ते में रिक्त स्थान, एक महीने में रिक्त स्थान और एक साल में रिक्त स्थान। पहेली। यहां पर एक चित्र में कुछ बच्चे और कुछ व्यक्ति दिखाए गए हैं और यहां पर एक बोर्ड पर लिखा है, दुग्ध सहकारी समिति में। चेलानूर गांव में दूध की एक सहकारी समिति है। गीता और अम्मिनी वहां चार Liter दूध खरीदने गईं, लेकिन वहां पर एक Liter मापने वाला बर्तन नहीं था। सिर्फ तीन Liter व पांच Liter की बोतलें थीं। फिर भी उन्हें पूरा चार Liter दूध दे दिया गया। बताओ, ऐसा कैसे किया गया? इसी के साथ सातवां पाठ जगमग जगमग यहीं समाप्त होता है। स्वर प्रवीण शर्मा, तकनीकी समन्वयक बटिलेंग लिंगदोह, ध्वनियांकन विकास सांगवान, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन और निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.